तो दोस्तों welcome है आपका अगेन ऑफ द गॉड की बिल्कुल एक और न्यू पार्ट में। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने पिछले पार्ट में देख ही लिया था, जो युनची होता है वो चोय को लेकर एक गुफा में बैठा होता है और फिर वहां पर ड्रैगन गॉड की स्पिरिट आ जाती है और फिर ड्रैगन गॉड की स्पिरिट कहती है कि अगर तुम मेरा टेस्ट दे दोगे तो मैं ये जो लड़की है मैं इसको बिल्कुल ठीक कर दूंगा और मैं इसको ठीक करने का रास्ता भी तुम्हें बता दूंगा। ये सुनकर जो युनची होता है वो फौरन से मान जाता है। फिर ड्रैगन गॉड की स्पिरिट कहती है मगर एक बात याद रखना, इस टेस्ट के अंदर अगर एक दफा तुम चले गए तो फिर मर के ही बाहर निकलोगे अगर तुम हार गए अंदर। ये सुनकर जो युनची होता है वो फिर भी चोय को अपनी गोद में उठाता है और सीधा उस टेस्ट ग्राउंड के अंदर चला जाता है और फिर वहां पर जाके जो ड्रैगन गॉड का टेस्ट होता है वो स्टार्ट हो जाता है और वहां पर बहुत सारी पत्थर की मूर्तियां आ जाती है और फिर जो युनची होता है उन पर अटैक करने के लिए ना आगे बढ़ जाता है। फिर हमारे पार्ट की शुरुआत होती है और हम लोग ना युनची को देखते हैं जो अब ड्रैगन गॉड के ट्रायल के अंदर ना उन पत्थर की मूर्तियों से लड़ रहा होता है और युनची को लड़ते लड़ते कई दिन गुजर चुके होते हैं। फिर युनची कहता है कि पता नहीं और कितनी पत्थर की मूर्ति अभी आनी बाकी है। फिर युनची कहता है मैं जब जब इनको तबाह करता हूँ, इनको तोड़ता हूँ, तो जब जब ये दोबारा आते हैं तो ये पहले से ज्यादा होकर आते हैं। फिर युनची कहता है कि अब ये जो पत्थर की मूर्तियों की जो वेव है ये सेवेंटी वेव चल रही है। फिर युनची कहता है जो ड्रैगन गॉड का टेस्ट है वो बिल्कुल भी आसान नहीं है। और फिर जो युनची होता है अपनी हैवी फोर्ट को ना बहुत जोर जोर से घुमाने लग जाता है, जिसकी वजह से वहां पर ना एक ना फायर का टोर्नेडो बनने लग जाता है और फिर बहुत सारी जो पत्थर की मूर्ति होती है वो टूटने लग जाती है। फिर युनची कहता है शुक्र है मैंने हैवी फोर्ट को चुना। कहता है जब बहुत सारे दुश्मनों की बात हो तो हैवी फोर्ट सबसे ज्यादा बेस्ट वेपन होता है फाइट के लिए। और फिर जो युनची होता है वो चोय की तरफ देख कर कहता है कि अगर किसी को प्रोटेक्ट करने की बात हो तब भी ये वेपन बहुत ही ज्यादा बेस्ट होता है। और फिर एक जोरदार वार करके एक बहुत ही बड़े पत्थर की मूर्ति की ना खोपड़ी उड़ा देता है डायरेक्ट। और फिर हमें युनची को दिखाया जाता है जो बहुत ही ज्यादा थक जाता है और अपने घुटनों के बल नीचे गिर जाता है। और फिर युनची कहते हैं जो अगली जो वेव होगी उसके अंदर हंड्रेड से भी ज्यादा दुश्मन होंगे। और फिर युनची कहते हैं एक के बाद एक वेव आ रही है, मुझे तो रेस्ट करने का मौका भी नहीं मिल रहा। और फिर युनची कहते हैं वाकई में जो ड्रैगन गॉड का टेस्ट है वो फोरिस गॉड के टेस्ट की निस्बत बहुत ही ज्यादा रूथलेस है, इसको पार करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। लेकिन थोड़ी देर बाद जो युनची होता है दोबारा जोश में खड़ा हो जाता है और कहता है कि आज चाहे जो मर्जी हो जाए मैं किसी सूरत में नहीं हारूंगा, क्योंकि आज के दिन जो मेरी जान है वो मेरी नहीं है, सिर्फ मेरे साथ साथ किसी और की जान भी खतरे में है, मैं हर सूरत में अपनी आखिरी सांस तक लड़ता रहूंगा। और फिर हमें युनची को दिखाया जाता है जिसने जितनी भी जो पत्थर की मूर्ति होती है उनको डिस्ट्रॉय कर दिया होता है और थक के बहुत ही ज्यादा चोय होचन के साथ जाकर बैठ जाता है। और फिर युनची कहता है कि मुझे लगता है कि अब और कोई वेव नहीं आने वाली। और फिर युनची कहता है कि माना कि जो मेरी हैवी फोर्ड है वो मुझे बहुत सारे जो दुश्मन है उनसे लड़ने में मदद देती है, कहते लेकिन अब जो मेरी बॉडी ऑफ एनर्जी बहुत ही ज्यादा बुरी तरह खत्म हो चुकी है, अगर अब एक और वेव आई तो मुझे डर है कि मैं भी नहीं बचूंगा। लेकिन थोड़ी देर बाद ना वहां पर और ज्यादा पत्थर की मूर्ति आ जाती है। ये देखकर युनची कहता है कि ये क्या हुआ, और ज्यादा पत्थर की मूर्ति आ गई। लेकिन अचानक ना युनची उन पत्थर की जो मूर्ति होती है उनको देखकर शौक हो जाता है, क्योंकि उनमें एक मूर्ति ऐसी होती है जो बहुत ही ज्यादा पावरफुल होती है और उसके पास मीटियोर हैमर होता है। फिर जो युनची होता है वो चोय के पास आता है और उसको कहता है कि लिटिल फेरी इस टाइम ना हम ना बहुत ही बड़े खतरे में है, मुझे ना तुम्हें ना उठाकर फाइट करनी पड़ेगी वरना हमारी जो जान है वो खतरे में आ जाएगी। और फिर जो युनची होता है वो चोय को ना अपनी बाजुओं में उठा लेता है और कहता है कि मैं तुम्हें हर सूरत में यहाँ पर प्रोटेक्ट करूंगा और मैं तुम्हें यहाँ से हर सूरत में बाहर जिंदा लेकर ही जाऊंगा। और अपनी इर्द गिर्द अपनी जितनी भी जो फ्लेम्स होती है उनको चार्ज कर लेता है। लेकिन अचानक फिर एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल अटैक ना युनची की तरफ आता है, जिससे ना युनची अपनी हैवी फोर्स से ब्लॉक कर लेता है। लेकिन थोड़ी देर बाद जो युनची होता है वो दूर खिसका हुआ चला जाता है, कहता है कि ये बहुत ही ज्यादा बुरा हुआ, कहता है मैं इस अटैक से बच भी नहीं सकता और मैं इस अटैक के सामने खड़ा भी नहीं हो सकता। फिर थोड़ी देर बाद ना अचानक से दूर से दो लेजर लाइट्स आती है जो चोय की तरफ बढ़ रही होती है। ये देखकर जो युनची होता है अपना बाजू आगे कर लेता है, जो दो लेजर लाइट होती है, वो युनची की बाजू के अंदर घुस जाते हैं, जिससे युनची को बहुत ही ज्यादा दर्द होता है। लेकिन फिर अचानक से जो मीटियोर हैमर होते हैं वो हर तरफ से आने लग जाते हैं। ये देखकर जो युनची होता है वो कहता है कि हम इन हैमर से बच नहीं सकते और पीछे चोय होते हैं उसको अपने पीछे कर लेता है और खुद आगे आ जाता है। जो जितने भी जो मीटियोर हैमर होते हैं वो युनची कमर के अंदर जाकर घुसते हैं और युनची के मुंह से इतना सारा खून निकल के चोय के चेहरे पे गिर जाता है। ये देखकर जो चोय होते है उसको हल्का हल्का होश आने लग जाता है। फिर जो युनची होता है उसको हल्का हल्का करके गुस्सा आने लग जाता है और वो कहता है कि अब मामला इतना आगे बढ़ चुका है तो अब मैं भी अपने फाइव ट्रम्प कार्ड एक एक करके बाहर निकालूंगा और अपनी वो जो फोनिक फ्लेम होती है उसको एक्टिवेट कर लेता है और उससे एक डीमन लोटस बना देते हैं, जहां पर एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट होता है और जितनी भी इर्द गिर्द की जो पत्थर की मूर्ति होती है वो चकनाचूर हो जाती है। और फिर जो युनची होता है वो हल्का हल्का करके चोय के पास आता है और उसको कहता है कि चाहे आज जो मर्जी हो जाए मैं तुम्हें हर सूरत में यहाँ से जिंदा निकाल के रहूंगा और कहता है कि चाहे आज मुझे यहाँ पर अपनी जान भी देनी चाहिए लेकिन मैं तुम्हें हर सूरत में प्रोटेक्ट करके रहूंगा। फिर वहां पर ना अचानक से ड्रैगन गॉड की स्पिरिट की आवाज आती है और वो युनची कहते हैं ये जो तुम्हारा सेकंड ट्रायल है अब ये इसका लास्ट स्टेज है, कहता अगर तुम इस ट्रायल को पास कर लोगे तो इसके बाद जाके तुम्हारा फाइनल ट्रायल स्टार्ट हो जाएगा। और कहता है कि अगर तुमने फाइनल ट्रायल को पास कर लिया तो तुम्हें ड्रैगन गॉड की ब्लड लाइन मिल जाएगी और तुम ये टेस्ट भी पास कर लोगे पूरे तरीके से। और फिर युनची कहते हैं ड्रैगन गॉड सिर्फ आज तुम देखते रहो मैं किस तरह से ये टेस्ट पास करूंगा और तुम्हारी ब्लड लाइन तुम्हारे हाथों से ही लेकर जाऊंगा। फिर जो युनची होता है वो चोय से कहते हैं कि लिटिल फेरी अब हम बहुत ही ज्यादा खतरनाक सिचुएशन में, क्या तुम मुझे अब जाकर अपना नाम बता सकती हो? ये सुन के चोय होती है हल्का हल्का करके अपनी आंखें खोलती है और हल्की सी आवाज में कहती है कि चोय ओचन। ये सुन के जो युनची होता है वो कहता है कि चोय ओचन, कहते हैं इस नाम का मतलब तो है कि एक ब्यूटीफुल मून स्काई पे होना। कहता है लेकिन मैं तुम्हें आगे जाकर सिर्फ लिटिल फेरी बुलाऊंगा, कहता है क्योंकि तुम हमेशा मेरे लिए लिटिल फेरी ही रहोगी मेरी। युनची कहते हैं कि आज हम किसी सूरत में यहाँ पर नहीं मरने वाले, कहते हैं जब तक मैं जिंदा हूँ मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगा, चाहे मेरी जो जिस्म है उसके टुकड़े टुकड़े क्यों ना हो जाए, मैं तुम्हें आज हर सूरत में यहाँ से जिंदा बाहर लेकर ही जाऊंगा। फिर युनची कहता है तुम मेरे पे बस यकीन रखो चाहे जो कुछ मर्जी हो जाए आज। फिर युनची होता है वो आगे बढ़ के कहता है कि जितने आ सकते हो उतने आ जाओ क्योंकि आज मैं सबको मारूंगा, चाहे तुम लोग जितने मर्जी आ जाओ मैं तुम सबको आज मार डालूंगा। फिर बहुत सारे जो अटैक होते हैं वो युनची की तरफ बढ़ने लगते हैं। ये देखकर जो युनची होता है अपनी हैवी फोर्ड को आगे कर लेते हैं, लेकिन उनमें से कई सारे जो अटैक होते हैं वो युनची की चेस्ट के अंदर जाकर लग जाते हैं। युनची अपने दिल में सोचते कहते हैं कि पहले मुझे इनको मारना होगा जो ना आग के तीर चला रहे, कहते हैं अगर मैं सबको मार भी दूंगा ना एंड में मुझे फिर ये लोग मार देंगे मिलकर। और फिर युनची कहते हैं कि अब मेरे इस नए अटैक को टेस्ट करने का वक्त भी यही सही है। और फिर युनची तेजी से आसमान में चला जाता है और वहां पर अपनी हैवी फोर्ट को जोर से हवा में घुमाता है, जिसकी हैवी फोर्ट की जो वेव होती है वो फोनिक्स की पावर के अंदर बदल जाती है और सीधा जाकर उनके अंदर लगते हैं और वहां पे बहुत ही बड़ा ब्लास्ट होने लग जाता है, जिससे जितनी भी वो जो तीर वाली पत्थर की मूर्ति होती है वो सारी तबाह हो जाती है। ये देखकर जो जैस्मिन होती है वो बहुत ही ज्यादा शौक हो जाती है, कहती है ये तुमने कैसे कर लिया, तुमने फोनिक्स की पावर को और हैवी फोर्ट की पावर को कैसे मिक्स कर दिया आपस में। कहता है ऐसे कभी हो ही नहीं सकता क्योंकि फोनिक्स और हैवी गॉड की पावर कभी भी एक साथ नहीं आ सकती। और फिर जैस्मिन थोड़ी देर बाद अपने दिल में सोचने लग जाते, कहते लेकिन इसने जो अटैक किया वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल था और कहते कि अगर आगे जाके और ज्यादा पावरफुल हो गया तो इस अटैक की पावर भी कई गुना बढ़ जाएगी। कहते हैं इस पूरी दुनिया को तो छोड़ दो, यहाँ तक कि जो ऊपर वाला रीलम है उसमें भी कोई इस अटैक को चार्ज नहीं कर सकता। फिर युनची कहता है कि मैं इस अटैक को कहता हूँ फोनिक्स ब्रेकिंग। और फिर आसमान में कई सारे फोनिक्स बन जाते हैं और जो तेजी से उन पत्थर की मूर्तियों पर गिरने लगते हैं, जहां पर बहुत ही बड़े बड़े ब्लास्ट होने लग जाते हैं। लेकिन एंड में ना युनची उन सारी पत्थर की मूर्तियों को तबाह कर देते हैं, मगर जो युनची होता है उसकी हालत भी बहुत ही ज्यादा खराब हो जाती है और वो भी बहुत ही ज्यादा थक जाता है। फिर वहां पर ड्रैगन गॉड की स्पीड आ जाती है, कहते हैं कि तुम वाहिद बंदे हो जिसने ड्रैगन गॉड के इस सेकंड ट्रायल को ही पास कर लिया है। और कहते तुम यहाँ तक आ गए हो, ये वाकई में कमाल की बात है। और फिर ड्रैगन गॉड की स्पीड कहती है मैं तुम्हें थोड़ा वक्त देता हूँ सांस लेने का। और कहते हैं इसके बाद ना तुम्हारी फाइनल वेव स्टार्ट हो जाएगी जो बहुत ही ज्यादा मुश्किल है इन वेव से। फिर जो यूनची होता है वो लीडर फेरी को नीचे जमीन पर लिटा देता है और कहता है कि तुम आज फिक्र ना करो, मैं तुम्हें हर सूरत में यहाँ से बाहर लेकर जाऊंगा, बस तुम थोड़ा और इंतजार कर लो। फिर वहां पर ना अचानक से एक बहुत ही बड़ी पत्थर की मूर्ति आ जाती है जिसके हाथ में एक हैवी फोर्ड होती है। ये देखकर जो जैस्मिन होती है वो बहुत ही बड़ा शौक हो जाती है, कहते हैं कि तुम इसका मैच नहीं हो, ये स्पिरिट प्रोफाउंड रिदम लेवल फिफ्थ पर है। और भी कहती है जो इसके हाथ में जो हैवी फोर्ड है वो भी एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल वेपन है। फिर जो जुनची होता है वो खड़ा हो जाता है, कहता है कि अब कोई भी रास्ता नहीं बचा, कहता है कि अगर मैं इसको नहीं भी हरा सकता तो मैं फिर भी इससे लड़ूंगा क्योंकि अब पीछे हटने का कोई भी रास्ता नहीं बचा हमारे पास। और फिर युनची कहता है कि मैंने ये हैवी फोर्ड इसलिए चुनी थी कि मैं ताकि उन लोगों को प्रोटेक्ट कर सकूं जिनको मैं प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ। कहता है कि अगर आज मैं उन लोगों को ही प्रोटेक्ट नहीं कर पाया जिनको मैं प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ तो मैं इस हैवी फोर्ट को उठाने के काबिल भी नहीं हूँ फिर। और फिर युनची होता है तेजी से ना उस पत्थर की मूर्ति की तरफ अटैक करने के लिए बढ़ जाता है और अपने हीरोटिक गॉड का सेकंड गेट भी ओपन कर देता है। हीरोटिक गॉड के टोटल सेवन गेट्स है। इस टाइम जो युनची हीरोटिक गॉड का सेकंड गेट अपनी लाइफ में पहली बार ओपन करने जा रहा है। ये देखकर जो जैस्मिन होती है और ज्यादा परेशान हो जाती है। वो कहते हैं कि ये क्या, इसकी बॉडी की हालत इस टाइम बहुत ही ज्यादा खराब है और इस पागल ने सेकंड गेट को ओपन कर दिया, इसकी जो बॉडी है वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगी और कभी भी ब्लास्ट कर सकती है। और फिर जो युनची होता है वो तेजी से जाकर आसमान में अपनी फोनिक्स ब्रेकिंग मूव को एक्टिवेट कर देता है और अपनी हैवी फोर्ड को तेजी से उस पत्थर की मूर्ति की तरफ फेंक देता है। फिर जो युनची की जो हैवी फोर्ड होती है उस पत्थर की मूर्ति के अंदर घुस जाती है और युनची दूर उतर के लैंड करता है। फिर वो जो पत्थर की मूर्ति होती है युनची की अटैक की वजह से वहीं पर ब्लास्ट कर जाती है। ये देखकर जो चो होती है उसको भी हल्का हल्का होश आ रहा होता है और वो कहते हैं क्या ये कामयाब हो गया। और यहीं पर हमारा ये पार्ट खत्म हो जाता है। अगर आप नेक्स्ट पार्ट देखना चाहते हैं फिर जल्द से जल्द कमेंट करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक बिल्कुल न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखना।